NDTV के मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं मनोरंजन भारती और आप देख रहे हैं चुनावी चर्चा। आज मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ दोनों जगह के उन मुद्दों की बात करेगी जो आज के दिन में चुनाव के दौरान काफ़ी हावी है। तो सबसे पहले बात करते हैं, केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव के लिए घोषणा पत्र जारी किया है। Amit Shah ने घोषणा पत्र जारी करने के बाद कहा कि अगले पाँच साल में हम छत्तीसगढ़ को भी विकसित राज्य बनाएंगे। पंद्रह साल की हमारी सरकार ने प्रदेश के विकास के लिए कई काम किए थे। कई योजनाओं की शुरुआत छत्तीसगढ़ से हुई थी। पंचायत चुनाव में पचास फीसदी आरक्षण महिलाओं को देने की शुरुआत भी छत्तीसगढ़ से हुई। साथ ही हमारी सरकार ने पावर सरप्लस स्टेट बनाया था। Amit Shah ने कहा, दो साल में एक लाख पदों पर कई नौकरियां निकालेंगे। BJP ने अपना घोषणा पत्र यहां जारी किया है, जिसे संकल्प पत्र कहा जाता है। भाजपा ने बनाया, भाजपा ही संवारेगी, यही टैगलाइन है इस घोषणा पत्र के। घोषणा पत्र की कई कुछ मुख्य बातें हैं। अगले पाँच साल में छत्तीसगढ़ को बनाएंगे विकसित राज्य, दो साल में एक लाख पदों पर निकालेंगे कई नौकरियां, पाँच सौ रुपये में उपलब्ध कराएंगे गैस सिलेंडर, इकतीस सौ रुपये क्विंटल धान की होगी खरीदी, जैसे चीज़ें जो है वो इसकी जो है घोषणा की गई है। आज इस घोषणा पत्र में डाला गया है। सीधे अपने सहयोगी अखिलेश के पास चलते हैं जो कि वहां पर मौजूद हैं, इसके लिए वो, वो वहीं पे हैं। अखिलेश, बताइए घोषणा पत्र की महत्वपूर्ण बातें क्या-क्या रही और रैली में भी जो आप थे वहां पे क्या-क्या हुआ?
देखिए मनोरंजन, छत्तीसगढ़ में दो तीन ऐसे मुद्दे हैं जो प्रमुख रहते हैं। अगर पिछले विधानसभा चुनाव की बात करें तो congress के जीत का एक बड़ा कारण ये था कि उन्होंने धान की खरीद का जो समर्थन मूल्य उसको बढ़ाने का बोनस के साथ ऐलान किया था। और वो तस्वीरें सबको याद है यहाँ पर कि पाँच साल पहले किस तरह से congress मुख्यालय पर तमाम कांग्रेसी नेताओं ने हाथ में गंगा जल लेकर ये वादा किया था छत्तीसगढ़ के किसानों से कि अगर कांग्रेसी सरकार आएगी तो समर्थन मूल्य बढ़ाया जाएगा, किसानों का कर्जा माफ़ किया जाएगा। और आज जब BJP ने अपना संकल्प पत्र जारी किया है तो सबसे पहला जो मुद्दा है वो धान का ही है। और गृह मंत्री Amit Shah ने जो अपना, जिसको कि मोदी की गारंटी का नाम दिया है, पहली बार इस तरह से BJP ने संकल्प पत्र या घोषणा पत्र को मोदी की गारंटी का नाम दिया है। और इसमें पहला वादा यही है कि इक्कीस क्विंटल प्रति एकड़ धान की खरीद जो है वो इकतीस सौ रुपये में की जाएगी। और यहाँ पर गृह मंत्री Amit Shah ने ब्रेकअप भी दिया और उन्होंने कहा कि अभी सत्ताईस सौ रुपये में छत्तीसगढ़ में प्रति क्विंटल धान की खरीद हो रही है, लेकिन इस सत्ताईस सौ में जो इक्कीस सौ रुपया है वो बाईस सौ रुपया वो मोदी सरकार अपनी ओर से दे रही है। यानी जो बघेल सरकार है वो केवल पाँच सौ रुपये का बोनस देती है और वो बता देती है कि जैसे पूरा खर्चा वही उठा रही है। तो इसलिए BJP ने कहा है कि अगर उसकी सरकार आती है तो इकतीस सौ रुपये दिया जाएगा। तो ये सबसे बड़ा वादा है धान के किसानों को। दूसरा, यहाँ पर महतारी वंदन योजना का वादा BJP ने किया। इसमें हर महीने एक हज़ार रुपये जो भी विवाहित महिला है छत्तीसगढ़ में उसे दिया जाएगा। प्रत्येक विवाहित महिला को एक हज़ार रुपया यानी साल का बारह हज़ार रुपया हर महिला को यहाँ पर दिया जाएगा। एक लाख जो शासकीय पद खाली है उनकी भर्ती होगी। 18 लाख प्रधानमंत्री आवास बनाने का वादा भी बीजेपी ने किया है और साथ साथ धान के साथ यहाँ पर तेंदू पत्ता जो है वो भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है आदिवासियों की आजीविका के लिए, तो उसके लिए भी बीजेपी ने वादा किया है। कहा है कि साढ़े पाँच हज़ार रुपये प्रति मानक बोरा तेंदू पत्ता का संग्रहण करेंगे और साथ ही संग्राहक जो है उनको साढ़े चार हज़ार रुपये तक का बोनस दिया जाएगा। तो ये वो सारे वादे हैं जो बीजेपी ने किए हैं। इसके साथ साथ बीजेपी ने ये भी कहा है कि जो गरीब परिवार की महिलाएं हैं उन्हें पाँच सौ रुपये में यहाँ पर एलपीजी का सिलेंडर दिया जाएगा। साथ ही गृहमंत्री Amit Shah ने यह भी कहा कि 22 जनवरी 2024 को अयोध्या में रामलीला रामलला का जो है मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा हो रही है और बीजेपी की सरकार आएगी तो ये जो जितने यहाँ पर लोग हैं छत्तीसगढ़ के उनको रामलला का दर्शन भी कराया जाएगा। तो इस तरह से बीजेपी ने ये सारे वादे यहाँ पर किए हैं।
तो अखिलेश, सबसे बड़ी बात है, जैसा कि आपने कहा कि बीजेपी ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की गारंटी है, इसका मतलब बीजेपी गारंटी के साथ वारंटी भी दे रही है।
<laughs> बिल्कुल, क्योंकि आपने बिल्कुल सही सवाल पूछा, क्योंकि जब ये सवाल आता है कि congress पार्टी अपनी ओर से गारंटी दे रही है, कर्नाटक में congress ने पांच गारंटियां दी थी, उसके बाद मध्य प्रदेश में भी इन्हीं गारंटियों को रिपीट किया गया, छत्तीसगढ़ में, राजस्थान में भी इन्हीं गारंटियों की बात की गई। तो बीजेपी नेताओं ने यह कहा था कि congress की गारंटी तो है लेकिन इन गारंटियों की कोई वारंटी नहीं है। लेकिन बीजेपी ने पहली बार <clears throat> वादे जो किए हैं, संकल्प पत्र या घोषणा पत्र, उसको मोदी की गारंटी, ये देखिए तस्वीर में आपको दिखा देता हूँ मैं, मोदी की गारंटी ये कहा गया है इस संकल्प पत्र में, घोषणा पत्र में।
हाँ।
तो ये बीजेपी का एक बहुत बड़ा परिवर्तन है, क्योंकि हम जहाँ तक जानते हैं गारंटी शब्द का सबसे पहले प्रयोग जो है वो आम आदमी पार्टी की सरकार ने किया था, जब उन्होंने मुफ्त बिजली मुफ्त पानी की बात कही थी, और उसके बाद congress पार्टी ने इस गारंटी शब्द का इस्तेमाल कर्नाटक में किया और अब बीजेपी ने भी छत्तीसगढ़ में इसको मोदी की गारंटी का नाम दिया है। जाहिर सी बात है कि यह पहला राज्य है जहां पर कि अभी बीजेपी ने अपना ये गारंटी पत्र जारी किया है। इसके बाद मध्य प्रदेश में, राजस्थान में भी हो सकता है किसी तरह की मोदी की गारंटी बीजेपी दे और अगले लोकसभा चुनाव में भी हो सकता है कि यही बात कही जाए। ये पूछा भी गया गृह मंत्री Amit Shah से कि आप यहाँ पर PM Modi का चेहरा क्यों आगे रख करके चुनाव लड़ रहे हैं, क्यों आप मोदी की गारंटी बोल रहे हैं जबकि वो तो प्रधानमंत्री हैं, अगर आपकी सरकार यहाँ बनती है तो यहाँ पर तो वो आकर के मुख्यमंत्री नहीं बनेंगे। तो इस पर उन्होंने कहा कि हमारा सबसे बड़ा चेहरा जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही है और पिछले नौ साल में उन्होंने जो जो कहा है वो करके दिखाया है और इसीलिए हम छत्तीसगढ़ की जनता को ये गारंटी देने के लिए आए कि अगर बीजेपी की सरकार यहाँ पर बनती है तो डबल इंजन की सरकार छत्तीसगढ़ में भी राज्य सरकार और केंद्र में भी मोदी सरकार मिलकर के राज्य का विकास करेगी। और उन्होंने ये गिनाया भी कि जब पंद्रह साल यहाँ पर रमन सिंह की सरकार थी तो किस किस तरह से किस किस पैरामीटर पर छत्तीसगढ़ ने प्रगति की है और किस तरह से पिछले पाँच साल में छत्तीसगढ़ पिछड़ गया, ये उन्होंने आरोप लगाया और कह रहे हैं कि अगर बीजेपी की सरकार आती है तो एक बार फिर से छत्तीसगढ़ को अगले पाँच साल में विकसित राज्य बनाएंगे, ये उन्होंने वादा किया।
जी। अखिलेश अखिलेश आप बने रहिए।
गृह मंत्री ने कवर्धा में जो जनसभा की है उसके बाद उन्होंने क्या कहा है वो सुनाते हैं, फिर आएंगे आपके पास। नीलेश भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आप दोनों बने रहिए।
हमने तय किया है कि कृषि उन्नति योजना की शुरुआत करेंगे, जिसके अंतर्गत 21 क्विंटल प्रति एकड़ धान, चिंता मत करो मैं फिर से बोलता हूं, 21 एकड़ 21 क्विंटल प्रति एकड़ धान 3100 रुपये के मूल्य से हम खरीद करेंगे। हमने तय किया है कि कृषि उन्नति योजना की शुरुआत करेंगे, जिसके अंतर्गत 21 क्विंटल प्रति एकड़ धान, चिंता मत करो मैं फिर से बोलता हूं, 21 एकड़ 21 क्विंटल प्रति एकड़ धान 3100 रुपये के मूल्य से हम खरीद करेंगे। मैं यहां पर एक स्पष्टता जरूर करना चाहूंगा छत्तीसगढ़ की जनता के सामने कि अभी 2700 रुपया जो मिल रहा है छत्तीसगढ़ की जनता को, इसमें से 2200 रुपया मोदी जी भेज रहे हैं और बघेल साहब 500 रुपया अंदर डालकर, वो भी लेट, एक साल लेट, 500 रुपया डालकर 2700 रुपये की क्रेडिट ले रहे हैं। अब मैं बताता हूं, 3131 रुपया भारतीय जनता पार्टी की डबल इंजन सरकारों का होगा और साथ में एक मुफ्त भुगतान भी हम करेंगे।